नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे पाकिस्तान कप वनडे फॉर्मेट में जो खेला जाएगा। CEP Central Punjab versus Southern Punjab के बीच होंगे ये वाला मैच, जिसका analysis हम लोग करेंगे इस वीडियो में। इजी लैंग्वेज में शॉर्ट analysis होगा, जहाँ पे ना आपको मैक्सिमम रिकॉर्ड्स दिया जाएगा। क्या रिकॉर्ड्स रहेगा, सबसे पहले हम लोग देखेंगे पाकिस्तान कप 2021 में क्या हुआ था। कुछ प्लेयर्स वहाँ से निकल के आ सकते हैं हमारे लिए, जिनको हम लोग बैक कर सकते हैं। उसके बाद करंट सीरीज का रिकॉर्ड, दोनों टीम दो दो मैच खेला। सेंट्रल पंजाब जिन्होंने लास्ट सीजन में फाइनल खेला था, मतलब 2021 में, टीम में चेंजेस है बट स्टिल फाइनल खेले थे, तो वो टीम इस बार ना एक मैच जीता और एक मैच हारा है, ठीक है। और उनका ना एक ऑलरेडी मैच हो चुका है इसी ग्राउंड पे, फैसलाबाद के इस ग्राउंड पे, ठीक है। और वहीं पे इनके ओपोनेंट जो है ना एसओपी, इन्होंने दो खेला, दोनों हारा, और दोनों में ना सबसे कम रन बना के हारा था, 150 180 के करीब रन बन रहे थे इनके दोनों मैच में। फिर देखेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस। तो टू द पॉइंट ये पूरा analysis होगा। मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना। एंड अगर आप लोग चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो, तो सबसे पहले ना आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। रीजन क्या है ना, ये पाकिस्तान वनडे कप रहेगा, इसके बाद आपको कौन से मैचेस मिलेंगे, इसके बाद आपको मिलने वाला है टी टेन ई सी एल का, मोस्ट प्रोबेबली असम टी ट्वेंटी भी स्टार्ट होने वाले। हमारे fantasyduniya फैमिली मेंबर मुझे बताया था जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, उसका थोड़े ही पहले बताए थे कुछ आ, स्टार्ट होंगे असम मेंस टी ट्वेंटी डोमेस्टिक जो है उसका भी कवरेज, बेसिकली डोमेस्टिक मैचेस का एक्सक्लूसिव कवरेज आपको इस चैनल में मिलेगा। और बड़े मैचेस का ना, जैसे कि वुमेन्स वर्ल्ड कप जो है ना, उसका फाइनल अपडेट, फाइनल टीम दिया जाएगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो आप टेलीग्राम भी ज्वाइन हो जाना वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से अगर आपको वुमेन्स वर्ल्ड कप खेलना है। साथ ही साथ यूरोपियन क्रिकेट लीग जिसका मैं फाइनल डेमो टीम देने वाला हूं आपको, विंसी टी टेन लीग जिसका मोस्ट प्रोबेबली आपको डेमो टीम एंड वीडियो दोनों मिलेगा। अगर चाहिए आपको खेलना तो आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, या फिर कमेंट सेक्शन में सेम लिंक पिन किया हुआ रहेगा ना ब्लू कलर का, उससे भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। और आप चाहो तो गाइस सर्च कर सकते हो, टेलीग्राम पे जाना है, एट द रेट लगा के ना @teamsfdf, बिना स्पेस सर्च भी कर सकते हो। प्रेफर करूंगा लिंक से ज्वाइन हो जाओ ताकि आप बहुत इजीली ज्वाइन हो पाओ। तो आता हूँ मैं इस मैच के analysis में। इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद पे ये मैच खेला जाएगा। गाइस ओवरऑल देखोगे ना पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा कराची में रन बनते हैं। लास्ट सीरीज और लास्ट सीजन जो था ना, जो इसी मतलब पाकिस्तान का वनडे का लास्ट सीजन जो था ना वो कराची में हुआ था और बहुत ज़्यादा रन बन रहे थे और कराची में सबसे ज़्यादा रन बनता है। फैसलाबाद में गाइस मीडियम सा बनता है, 220 से 250 है यहाँ पे एवरेज स्कोर। 10 बजे मैच इंडियन टाइम स्टार्ट होने वाला है, क्लियर वेदर रहेगा, ठीक है। आइडियली क्लियर वेदर रहना चाहिए, बहुत ही लेस चांस है कि बारिश होने का। फिलहाल तो मैं दिख रहा था जब मैं रिकॉर्ड करने से पहले जब वेदर दिखा तब थोड़ा सा वेदर क्लाउडी दिखा, बट बारिश का कोई आसार नहीं है नेक्स्ट सेवन डेज अप टू, ठीक है। तो आई होप मैच ये पूरा हो। ये एक न्यूट्रल वेन्यू रहेगा जहाँ पे ना मेरे हिसाब से बैट्समैन, बॉलर, इवन स्पिनर सबके लिए कुछ ना कुछ है। दो मैच हो, हो चुका है इस ग्राउंड में, उसमें ना हम लोग ने देखा था जो बैट सेकेंड है ना, उन्होंने विन किया था। अब बैट सेकंड विन करने का सबसे बड़ा रीजन क्या होता है मालूम है? उसका मतलब होता है कि पिच में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ है। फर्स्ट मैच और फर्स्ट इनिंग्स और सेकंड इनिंग्स में पचास ओवर होने के बाद भी अगर चेंजेस ना हो, उसका मतलब पिच थोड़ा हार्ड है, जहाँ पे सबके लिए कुछ ना कुछ है, बैट्समैन, बॉलर, स्पिनर, पेसर, सबके लिए, ठीक है। पाकिस्तान वनडे कप से कुछ प्लेयर्स मेरे हिसाब से अच्छे लग रहे हैं मुझे। कसीम अकरम उनमें से एक, बारह मैच में 462 रन था इनका। रजा अली जो गाइस बैट फर्स्ट करते हैं तो हिटिंग करा सकते हैं मिडल ऑर्डर और लोअर ऑर्डर में। रिजवान बारह मैच में पैंतीस का एवरेज, 423 रन। अखलाक सात मैच में अट्ठाईस का एवरेज, 198 रन। सेंट्रल पंजाब से खेल रहे हैं फिलहाल ये चारों। साउदर्न पंजाब से तैयाब तहीर सबसे लेस सिलेक्टेड पंत रहेंगे, जिन्होंने 12 मैच में ना लास्ट सीजन में 666 रन, कमाल का सीजन था इनका last season Pakistan one day cup में। अगर सलमान का भी डिसेंट था जो चार ही मैच खेला बट 121 रन। अमीर यामिन का तीन मैच में 93। हुसैन तलाट और एक गाइस इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बट एक चीज़ मैं ऐड करूंगा, लास्ट सीरीज हुआ था कराची में, जहां पे रन ना साढ़े तीन सौ चेज हो रहा था कंटिन्यूअसली। साहिबजादा फरहान चेजिंग में आ रहे थे गाइस और गाइस शतक मार रहे थे। फखर जमान चेजिंग चेजिंग में आ रहे थे और शतक मार रहे थे। 350 प्लस चेज हो रहा था कंटिन्यूअसली। तो ये ग्राउंड और उस ग्राउंड में थोड़ा सा तो डिफरेंस है, बट स्टिल जो अच्छे प्लेयर है उनको हमें बैक करना है। टॉप बॉलर साउदर्न पंजाब से देख लो पहले, सॉरी सेंट्रल पंजाब से जेड गोहर सात मैच में ग्यारह, उस्मान कादिर आठ मैच में सत्रह, मोहम्मद अली। यहाँ पे ना मैं आपको एक एक करके रिकॉर्ड दिखाऊंगा, ठीक है, कि कौन से प्लेयर किसने कैसा खेला है इस सीरीज में, बट उससे पहले थोड़ा सा पास्ट रिकॉर्ड देख लेते हैं। जफर गौहर अगर खेलता है डिफेंशियल पिक, सात मैच ग्यारह विकेट, ओपोनेंट के पास ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है। उस्मान कादिर आठ मैच में सत्रह, फिर मोहम्मद अली और अहमद बशीर, अगर ये बंदा अब तक सिलेक्टेड है नहीं, ठीक है, मतलब हमारे जो सपना इलेवन है ना उसमें लिस्टेड नहीं है, अगर होता है तो ट्राई कर सकते हो वाइल बॉल फर्स्ट, क्योंकि डेथ कराएगा। मैं रिपीट करूँ, ये बंदा डेथ करा सकता है, तो डिफेंशियल पिक होगा आपके लिए। कासिम बारह मैच में छः, रजा सात नौ मैच में सात। साउदर्न पंजाब से ना जैन महमूद खेलता है तो ट्राई कर लेना, दस मैच में उन्नीस विकेट था। उमेर खान सात मैच में ग्यारह, मोहम्मद इलास, ये तीनों इस बार सिलेक्टेड नहीं है इस क्लब के लिए। अब यहाँ मेरा क्वेश्चन है कि अगर तीनों जो लास्ट सॉरी इस टीम के लिए तीनों जो लास्ट सीरीज में टॉप विकेट टेकर में से थे इस टीम के लिए वो नहीं खेल रहा है, तो टीम का जो बॉलिंग है ना ऑटोमेटिकली वीक है। ऊपर से इनका बैटिंग ना इस सीरीज में परफॉर्मेंस दे ही नहीं रहा है, तो ओवरऑल टीम मुझे थोड़ा वीक लग रहा है। सेंट्रल पंजाब से डिस्कस करें, रिजवान हुसैन दोनों मैच में स्टार्ट मिला है इनको, बट इनिंग्स को बड़े इनिंग्स में कन्वर्ट नहीं कर पाया। इनका पास्ट रिकॉर्ड मैं बताऊंगा, थोड़ा सा वेट करो। अहमद शहजाद ये इंटरनेशनल खेल चुके हैं, दोनों मैच में डिसेंट रन बनाया, बहुत ज़्यादा नहीं बनाया बट कुछ ना कुछ है। मोहम्मद अखलाक विकी सेक्शन में आई थिंक सेफर पिक है तो हम लोग ट्राई कर सकते हैं। उमर अकमल विकी नहीं करेंगे, मोस्ट प्रोबेबली विकी मोहम्मद अखलाक ही करने वाले, तो विकी से भी एक्स्ट्रा पॉइंट आपको आ, कौन देगा, मोहम्मद अखलाक, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ना एक बार आ, फिर से आ, जब लाइनअप्स निकलेगा ना मैं आपको बता दूंगा कि कौन विकी करेंगे, बट जितना अब तक होते आ रहा है वो है मोहम्मद अखलाक विकी कर रहा है, तो विकी से भी पॉइंट देने वाला है ये वाला बंदा ओवर उमर अकमल।
उमर अकमल एक एक्सपीरियंस प्लेयर है। हुसैन तलाट मेरे हिसाब से मेरी टीम का एकदम से मस्त पिक है। बैट फर्स्ट करेगा, कैप वीसी बनाओ, क्योंकि ये बहुत ही मतलब फिलहाल पाकिस्तान के लिए खेल रहा है ना, तो हाई कॉन्फिडेंस लेवल भी होगा इनका। कासिम अकरम बैट फर्स्ट करेगा, कैप वीसी बहुत ही अच्छा, क्योंकि ना ये बैटिंग से भी पॉइंट देंगे तब और बॉलिंग से तो देंगे ही। बट एक और बात है कि अगर सेकेंड इनिंग्स में इनका बैटिंग हो गया ना, मैं रिपीट करूँ, अगर सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग हो गया ना, मैं भी 150 चेस करने को लगे, उस कंडीशन में इनका बैटिंग ही ना आए तो क्या होगा गाइस, तो ना आप फंस जाओगे। शायद आप बॉलिंग से ये ज़्यादा परफॉर्मेंस ना दे या फिर एक आधा विकेट निकाले, तो उस कंडीशन से भी ज़्यादा मैं प्रेफर करूंगा अगर बैट फर्स्ट होता है, बैटिंग से ये 50 मार दिया, बॉलिंग से एक विकेट, तो गाइस हमारे लिए safe captain well bat first. Nisar Ahmed कुछ खास किया नहीं है। रिजा, रजा अली दर, देखो ये बैट फर्स्ट करेगा ना तो हिटिंग करा सकता है, बैट सेकंड करेगा तो ये बॉलिंग से जो पॉइंट देना है इनको वही देना पड़ेगा। उस्मान कादिर बहुत ही डिसेंट बॉलर है। वाहिब रियाज सबको मालूम है कैसे टाइप के बॉलर है। अहमद ने दो विकेट निकाले, अब एक ही मैच खेलते हैं। और ये जो बंदा है ना अहमद बशीर, अगर लिस्टेड होता है सपना इलेवन में तो जरूर, जरूर ट्राई करना, स्पेशली डेथ बॉलिंग करता है, बॉल फर्स्ट तो भयंकर पिक हो जाएगा आपके लिए। जेड गोहर ने पहला मैच में विकेट लेते थे, बट ये दस ओवर कराया था, इसका मतलब क्या है ये मेन बॉलर है इस टीम का, बॉलिंग कराएगा, जितना ज़्यादा इंपैक्ट डालने के चांसेस होंगे उतना ज़्यादा विनिंग के चांसेस है। मोहम्मद अली तीन ग्यारह जीरो। पांच रिकॉर्ड आप चाहो तो रिव्यू कर सकते हो। मैं मानता हूँ अहमद शहजाद स्टार प्लेयर है, इंटरनेशनल है, तो हमें इनको लेना पड़ेगा। रिजवान हुसैन उसके बाद होंगे। मोहम्मद अखलाक मेरी टीम का मस्ट पिक रहेगा क्योंकि इनका एवरेज भी हाई है ओवरऑल रिकॉर्ड में, फिलहाल इन्होंने इन्फॉर्म भी है और जनता इनको सिलेक्ट कर रहा है, तो क्यों यहाँ पे चैलेंज करना है, नहीं चैलेंज करेंगे हम लोग कहीं पे भी इनको। हुसैन तलाट स्टार प्लेयर, अड़तीस का एवरेज है गाइस, इंटरनेशनल प्लेयर है, लेना ही पड़ेगा। सेम कासिम अकरम, देखो एवरेज कितना ज़्यादा है बंदे का, मतलब ये बैट्समैन और से भी देखो एक चीज़ देख, देखना ध्यान से, सत्रह मैच में केवल नौ विकेट है, मतलब क्या है ना ये बॉलर नहीं है गाइस, ऑलराउंडर भी नहीं लग रहे मुझे, ये ना बैटिंग ऑलराउंडर लग रहे हैं। तो बैटिंग ऑलराउंडर मतलब पहले बैटिंग, मतलब फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करना पड़ेगा टीम का, तही तभी ये ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेगा ऐसा मुझे लग रहा है। निसार इग्नोर करेंगे। राजा अली दर सतहत्तर मैच में इकहत्तर विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बैट फर्स्ट करता है तो ये प्ले करेगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ बार बार गाइस, अगर बैट फर्स्ट होता है ना ये दोनों बंदा बैटिंग से भी चांस मिलेगा कि रन करूँ हम लोग जाके, तो उस कंडीशन में ज़्यादा सेफर पिक होगा compare to bat second. Usman Qadir बत्तीस मैच बयालीस विकेट, देखो विकेट से ज़्यादा पॉइंट है, मतलब बॉल फर्स्ट करेगा तो डिफॉल्ट, बॉल सेकंड करेगा तो हमें लेना पड़ेगा। वहाब रियाज बड़ा प्लेयर है यार, बड़ा नाम है, नाम के साथ जाना ही पड़ेगा, यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस हम कर नहीं सकते। अहमद बशीर सिलेक्शन देखो चालीस मैच में फिफ्टी नाइन विकेट्स है, अगर ऐड हो जाता है ना और बॉल फर्स्ट करता है ना टीम, मेरी टीम का डिफरेंशियल पिक रहेगा। जीएल में कैप वीसी जफर गौहर 59 मैच में ना 87 विकेट, एक और विकेट टेकर है, हिटिंग करा सकता है। मोहम्मद अली शायद मैं ना ही लूँ। एसओपी जो मुझे थोड़े वीक लग रहे हैं, इनसे ओपनिंग करेंगे जैन अब्बास पच्चीस पंद्रह है, सत्रह तेरह है गाइस जीशान अशरफ, दोनों क्या है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, मतलब ओपोनेंट में अगर मैं कैप्टन रहूंगा तो एक राइट आर्म ऑफ स्पिनर को शायद मैं शुरू में अगर बॉल मूव ना करे तो सात आठ ओवर के बाद लाऊंगा, अगर दोनों खेलता है क्रीज में तब तक तो ठीक है। दोनों अब तक चला नहीं है, बट ये जो बंदा है ना तैयब ताहिर एक कमाल का प्लेयर है, बहुत हाई अटैकिंग प्लेयर है और ये ओपनिंग भी करा सकता है। आइडियली ओपनिंग देगा तो बेटर करेगा। अगर सलमान बॉल फर्स्ट करेगा ना तो ये बॉलिंग से प्ले कर लेगा, क्योंकि ये टीम बैटिंग से अगर 150 मारता है तो मे बी ओपोनेंट चेस कर ले दो विकेट लॉस करते हुए। तो उस कंडीशन से भी मैं प्रेफर करूँगा, अगर इनका बॉलिंग फर्स्ट हो जाता है ना, मैं रिपीट करूँ, इनका अगर बॉलिंग फर्स्ट हो जाता है ना ये प्ले में आ जाएगा इनका बॉलिंग से लेके, और ये जब बॉलिंग कराएगा ना, अगर दो विकेट मिल गया बॉलिंग से, फिर एक भी विकेट मिल गया बैटिंग से आपको 30 से 40 रन बना के दिया ना तो सेफ 70 टू 80 पॉइंट देंगे, जो हमारे लिए कैप्टन बनने का बहुत ही गाइस इजी पिक हो जाएगा। कैप्टन बना लूंगा मैं। ज़्यादा चला नहीं अब तक, ज़्यादा चला नहीं है, यंग प्लेयर है, मैं नहीं लूँगा फिलहाल इनको। आमिर यामीन दोनों मैच में कुछ ना कुछ किया है, इंपॉर्टेंट बात ध्यान देखना, पहला मैच में ज़्यादा अच्छा खेला है compare to second innings, but ये बंदा को ना बैटिंग आता है करना, बंदा बॉलिंग भी कराएगा, बॉल फर्स्ट कराएगा ना तो डेथ करा सकता है, अब डेथ कराएगा तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा, तो ट्राई कर लेंगे हम लोग इनको। अब्बास अफरीदी केबल और केबल बॉल फर्स्ट तो ही ट्राई करो, बॉल सेकंड मत ट्राई करो। राहत अली अगर बॉल फर्स्ट करता है कैप वीसी यूज़ करना, लेफ्ट आर्म मीडियम अब तक दोनों मैच में अच्छा खेला है। इस टीम के पास कितने सारे left arm medium right arm medium है, एक है, दो है, तीन है गाइस, ठीक है। मोहम्मद इस्लाम इमरान चौथा है, मतलब क्या है ना, राहत अली आपको डेथ करते हुए दिखेगा अलोंग विथ इन तीनों से कोई एक जो अच्छा बॉलिंग कराएगा उनके साथ। वहीं पर अगर इस टीम के पास अगर आओगे ना, इसके पास कितने सारे राइट आर्म मीडियम है, लेफ्ट आर्म मीडियम है। देखो ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स लिख दिया, माफी चाहता हूँ, वहाब रियाज लेफ्ट आर्म मीडियम है, गाली पड़ेगा मेरा लखो, हाँ ठीक कर दिया मैंने, चलो। तो अब बताता हूँ, एक है right arm left arm medium, एक है राइट आर्म मीडियम, हो गया दो डेथ ओवर के बॉलर। अब उस्मान कादिर स्पिनर हो गया, ये बंदा स्पिनर है, कासिम अकरम स्पिनर है, मतलब क्या है ना, घूम फिर के वहाब रियाज अहमद बशीर इस टीम से डेथ कराएगा अगर बाकी कोई न्यू बॉलर मतलब राइट आर्म मीडियम वगैरह नहीं खेलता है। मतलब मैं क्या हिंट्स दे रहा हूँ आपको, बॉल फर्स्ट होता है ना, इन दोनों को ले लो गाइस, मेरा हिंट्स यही रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा पास रिकॉर्ड है, आप रिव्यू कर सकते हो, जैसे कि जैन अब्बास का बैटिंग से एवरेज ठीक है, हम लोग ट्राई कर सकते हैं, बट फिलहाल मोहम्मद अखलाक सेफर पीक है विकी सेक्शन से, तो हम लोग जाएंगे। जिशान अशरफ हो गया, तैयाब ताहिर बयालीस का एवरेज, कमाल का प्लेयर है। आगा सलमान बत्तीस का एवरेज, विकेट्स है, बहुत बढ़िया कैप वीसी है, I think one of the safest भी है। सिराज हो गया, मोहम्मद इमरान पैंतालीस मैच में पचास विकेट, ज़्यादा रन नहीं है गाइस। वकर हुसैन फिलहाल इग्नोर करो। आमिर यामीन बासठ मैच में तिहत्तर विकेट है, इनका रन भी है इनका डिसेंट, तो ये मेरे टीम का मस्ट पिक रहेगा। हसन छोड़ देंगे, अब्बास छोड़ देंगे, राहत अली 65 मैच में 83 विकेट मस्ट हैव है। ऊपर में मैंने कुछ प्लेयर्स के नाम बताया आपको, अगर ये ऐड हो जाते हैं और अगर ये सपना इलेवन में ऐड हो जाते हैं या फिर गाइस खेलते हैं ना उन्नीस ग्यारह तेरह विकेट वाले बॉलर्स, ट्राई कर लेंगे हम लोग, ठीक है, इन फ्यूचर। चलो देखते हैं गाइस, शायद ये दूसरी टीम से खेल रहा होगा। कैप्टन चॉइसेस में अगर सलमान मेरे हिसाब से बॉल फर्स्ट करेगा तो ही बनाओ कैप वीसी। उस्मान कादिर डिसेंट है, बहुत खराब पिक नहीं है, बना सकते हैं हम लोग। कासिम अकराम बैट फर्स्ट करेगा तो गाइस बैटिंग से प्ले कर लेगा तो मैं बना लूंगा। आमिर यामीन बॉल फर्स्ट करता है तो ही बनाओ, बॉल सेकंड में शायद मुझे ना आमिर यामीन से भी ज़्यादा बेटर लग रहा है आगा सलमान और कासिम अकरम, ये दो, तो इन दोनों के साथ मैं जाना पसंद करूंगा फिलहाल।
वीसी है ये ये बंदा का अगर सेकंड इनिंग्स में बैटिंग हुआ ना, मैं वीसी नहीं बनाऊंगा। इनका सेकंड इनिंग्स में बैटिंग होगा मतलब क्या होगा, ये फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग कराएगा। ये फर्स्ट इनिंग्स में स्ट्रॉन्ग टीम है ना, मैं बना दूंगा इनको कैप्टन। राजा अली को तो नहीं बनाऊंगा, वहाब रियाज फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होगा तो बना सकते हैं, स्विंग मिलेगा, डेथ मिलेगा, दोनों मिलेगा। उस्मान कादिर को बना सकते हैं। फिलहाल राहत अली है, अगर सलमान है हमारे पास, आमिर यामिन है, तैयब ताहिर, हुसैन तलात, आमिर शहजाद, मोहम्मद अखलाक। ये रहेगा मेरा फिलहाल अपडेट। मैं ना इस मैच का और फ्यूचर मैचेस का अगर मैं इन्वेस्ट वगैरह किया, देखो एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ, इतना इन डेप्थ analysis शायद ऐसे डोमेस्टिक मैचेस का दूसरे जगह मिलेगा नहीं। अगर आप ध्यान से वीडियो देखोगे उसके बाद आप खुद टीम क्रिएट करोगे ना तो ज़्यादा बेटर होगा। और अगर मैं शेयर कर दिया तो वो ना रैंक क्लैश जो होते हैं ना वो भी हो सकता है। बट स्टिल मैं ट्राई करूँगा अगर मुझे कुछ भी फाइनल अपडेट मिले मैं इस मैच का दे पाऊँ। बट हाँ, obviously ECL European Cricket League T ten का फाइनल डेमो टीम आपको मिलेगा टेलीग्राम पे, साथ ही साथ प्रोबेबली विंसी टी टेन और असम टी ट्वेंटी का भी मिलेगा। तो अभी भी आपने अगर टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो, तो जरूर से ज्वाइन हो जाओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो गाइस मिलते हैं टेलीग्राम पे, बाय।